भारत का एक ही मिशन है दुनिया को जोना विदेशों से भी सस्ता डेटा भारत में आखिर कैसे नमस्कार बहुत स्फागत है आपका न्यूस जटीन के स्वाट डिजिटल प्लेटफॉर्म में मैं हो रीनो यादव जैसा कि आप सभी को मालूमें कि आज प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी दिली के प्रगती मदान में एक बहुत बड़े इवेंट में शामिल हुए हैं और इसमें उन्होंने देश के नागरीकों के लिए बहुत बड़ा तुखवा दिया है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने 15 अक्टूबर यानी की आच 15 अक्टूबर दोहजार 24 को इंडिया मोबाइल कॉंग्रेस के आठवी एडिशन की नई दिली के प्रगती मेदान में शुरुआत की शुर्ण उने कहा कि आज डूसरी देशों में मोबाइल डीटा की कीमत भारत की तुलना में 10 गुना महंगी है और भारत का एक ही मिशन है दूनिया को जोड़ना जितना डेटा का स्तमाल भारत देश में होता है ये सबसे जादा है विदेशों में डेटा बहुत जादा महंगा है और इस बज़े से लोग इसका बहुत सो समझ कर इस्तमाल करते हैं इस टेक इवेंट पे दुनिया भर के 120 से ज़ादा देश हिस्सा ले रहे हैं 400 से ज़ादा एक्जिबिटर और लगभग 900 स्टार्टप भी शामिल हैं तो वहीं IMC 2024 एक्जिबिशन में प्रधार मंतरी मोदी को टेक इनोवेशन दिखाए गए और प्रियम के साथ ही किंद्रे संचार मंतरी जोतर अदित सिंधिया बिश्दोरान मौजूत रहे कुछ छोटे छोटे जो इनोवेशन किये गए हैं उनकी प्रधार लगाई गए थे जिन्हें देखा गया है और समझा गया है कि जो नई नोवेशन एक इस तरीके से देश को आगे बढ़ाने में स्टार्ट अप की दुनिया में एक बहुत बड़ा योगदान दे सकते हैं तो यहीं प्रधानवंतरी मोदी ने वर्ल्ड टेली कम्मिनिकेशन स्टेंडर डाइजेशन असेम्बली दोहजार चौबिस का ब्यूत घाटन किया जिसे पहली बार भारत और एशिया प्रशांत शेत्र में इंटरनाशनल टेली कम्मिनिकेशन यूनियन ने आयूचित किया है एक सो नबे से अधिक देशों के तीन हजार से अधिक प्रतिनिदी इसमें शामिल हुए हैं देश विदेश के कई बड़े प्रतिनिदी इसमें शामिल हुए हैं और यह जो इवेंट है यह न सिर्फ भारत के लिए बलकि देश दुनिया के लिए भी बहुती खास और बहुती महत्वपूर्ण है अब आपको हम सुनाएंगे भी आप सुनिये की प्रधान मंतरी नरेंदर मुदी ने ज़रान क्या कुछ कहा मोबाइल कॉंग्रेस में ही हमने 5G लौंच किया था आज भारत का करीब परिभर जीला 5G सर्विस से जुड़ चुका है आज भारत दुनिया का दूसरा बड़ा 5G मार्केट बन चुका है और अब हम 6G टेकनोलोजी पर भी 3G से काम कर रहे हैं साथियों भारत ने टेलिकॉम सेक्टर में जो रिफॉर्म्स किये जो इनोवेशन किये वो अकल्पनिय है अभुद्पूर्वा है इसे डेटा की कीमत बहुत कम हुई आज भारत में इंटरनेट डेटा की कीमत लगभग 12 सेंट प्रती जीबी है जब कि दुनिया के कितने ही देशों में एक जीबी डेटा इससे दस गुना से बीस गुना जादा मेंगा है प्याम बोले भारत में 120 करोर मोबाल यूजर्स हैं भार भाषन के जो कुछ प्रवुक बिंदू है वो आपको जीटेल बता दें पिछले 10 साल में भारत ने जो आप्टिकल फाइबर विच्छाए हैं वे चंद्रमा और प्रत्वी की बीच के दूरी से आठबुना अधिक हैं ग्रामिन शेत्रों में भी लोग बहुती असानी से इंटरनेट का इस्तमाल कर पाते हैं अब नैटफर्की जो समस्याएं होती थी वो नहीं होती हैं और बहुत असान हो गया है लोगों को जुड़ना खास तोर पर इंटरनेट के माध्यम से दूर संचार शेत्र में सुधारों से इंटरनेट डेटा के कीमतों में गिरावट आई हैं और आज भारत में मुबाइल डेटा की कीमत 12 संट प्रती जीबी है दूसरे देशों में एक जीबी डेटा दस गुना महंगा है और आज भारती हर महने औस तन 30 जीबी डेटा का उप्योग करते हैं फोन तब तक सस्ते नहीं हो सकते थे जब तक कि हम उन्हें भारत निर्मित नहीं करते 2014 में एक एवल दो मोबाइल मैनिफेक्चरिंग यूनिट थी और आज 200 से अधिक हैं पहले हम विदेशों से स्मार्ट फोन आयात करते थे और अब हम आयात कम करते हैं बलकि इसे बहुत आसान बना दिया गया है भारत में 6 गुना अधिक फोन बनाते हैं इस बज़े से जो आयात क्या जा रहा था इसमें कमी भी आई है और सस्ते होने के कारण ग्रामिन चेतरों में भी लोग इसका बहुत आसानी सस्तमाल कर पा रहे हैं साथ ही भाशन के दौरान कुछ प्रमुक पॉइंट्स में ये भी शामिल है और ये वाके में कोविट के दिनों में लोगों ने दिखा है कि जो सोशनल मेडिया प्लेटफॉर्म्स हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं इन्होंने किस तरीके से लोगों का जीवन आसान बनाये क्योंकि जादाता लोगों ने घर में बैठ कर काम किया है लोगों की रोजी रोटी बची रही क्योंकि इंटरनेट के माध्यम से टेकनोलोजी के माध्यम से लोगों ने घर में बैठ कर भी बहुत अच्छा काम किया और लगतार देश चलता रहा आज भारत टेलिकॉम और उससे जुड़ी टेक्नोलोजिस के मामले में दुनिया के सबसे हापनिंग देशों में से एक है भारत में 120 करोड यानि की 1200 मिलियन मोबाइल फोन यूजर्स हैं भारत में 95 करोड यानि की 950 मिलियन इंटरनेट यूजर्स हैं और भारत में दुनिया का 40 प्रितिशत से जादा का रियल टाइम डिजिटल प्रांजेक्शन होता है अब आप देखेंगे कि जो यूपी आई या इंटरनेट के माद में हमसे जो पेमेंट्स किये जाते हैं सबसे जादा देश में होते हैं पुरे विश्व की अगर बात कर ली जाए तो भारत देश में जो यूजर्स हैं वो बहुत जादा और आपने देखा होगा कि आजकल जो चोटे व्यापारी हैं जो सबजी बिक रेता हैं फल बिक रेता हैं यहां तक जो रोड में दुकान लगा कर रखे हुए हैं थेली गुम्ते वाले उनके पास भी QR कोड होता है जिसमें वो पेमेंट करवा सकते हैं याने कि डिजिटली किस तरीके से भारत लगातार भारत के नागरे के आगे बढ़ रहे हैं यह एक बाकरी में बहुत प्रेशनसनी विशह भी है प्राचीन सिल्क रूट से लेकर आज के टेक्नलोजी रूट तक भारत का एक ही मिशन रहा है दुनिया को कनेक्ट करना और नए रास्ते बनाना नए रास्ते खोलना ऐसे में WTSC और IMC की साज़दारी भी प्रेरक और शांदार मेसेज है जब लोकल और ग्लोबल का मेल होता है तब पूरी दुनिया को इसका लाब मिलता है और यही हमारा लक्षे है आपने देखा होगा कि लोकल चीजों को ग्लोबल करना लोगों दूर तक लोगों तक पहुंचाना ये भी एक बहुत बड़ा उदेश रहा है जिसे पूरा किया गया है और इसी बीच जोतिर अदित सिंधिया भी मौके पर मौजूद थे जिन्होंने दूर संचार की शक्ती के सबसे अच्छे उधारन डीबीटी या डारेक्टे बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम्स हैं और ये स्कीम्स एक दिन में लोगों के बैंक खातों में डेली बिसेस पर एक करोड सधिक डारेक्ट कैश ट्रांसफर करती है साती सिंदन ने कहा कि भारत में मुबाइल कनेक्शन आज 904 मिलियन से बढ़कर 1.16 बिलियन हो गए है और अगले साल के मद्धे तक हम पूरे भारत में 4G सेवा शुरू कर देंगे भारत में सबसे तेज 5G रोल आउट किया गया है 2047 तक विक्सित भारत के हमारे सपने को सकार करने के लिए आई महत्वपूर्ण है और असलिए भारत को AI तुरंट अपनाना चाहिए हम सरकार से डेटा सेंटर पॉलिसी के 2020 के ड्राफ्ट को अपडेट करने में तेजी लाने का नुरूत करते हैं साथी भारती डेटा भारत के डेटा केंदरों में ही रहना चाहिए AI को लेकर बहुत जादा जोड़ दिया जा रहा है और यह कहना है कि 2047 तक विक्सित भारत के हमारे सपने को सकार करने के लिए AI काफी महत्पूर्ण होने वाला है आपने देखा कि AI की माध्यम से बहुत सारी जो इनोवेशन से वो तो ही रहे हैं लेकिन यह किस तरीके से जीवन में बदलाव लाएगा यह भी देखना हुगा क्योंकि आने वाले समय में इसका बहुत जादा उप्योग होने वाला है और आज दिली के प्रगती मिदान में एक बार फिर से प्रधान मंतुरी इंदरें रुमुदी ने देश को आगे बढ़ाने के लिए टेकनोलोजी के माध्यम से आगे बढ़ाने के लिए बहुत बड़े इवेंट पे शामिल हुए हैं नमस्कार